हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. Sixth of January 2021 का Current Affairs का ये lecture आप लोग देख रहे हैं। गाइज, अगर आप civil services एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मैंडेटरी है इस पूरे lecture को एंड तक देखना। और रेगुलरली मैं जो भी लेक्चर्स के दौरान आपको इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड कराता हूं, उन इंस्ट्रक्शंस को आपको ईमानदारी से फॉलो करना है। अगर आप ऐसा करेंगे, रेगुलरली लेक्चर्स देखेंगे, लेक्चर्स के दौरान इंस्ट्रक्शन को फॉलो करेंगे, तो आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन की बात मैं ऐसे ही नहीं कहता हूं, मैं बाकायदा उसके प्रूफ देता हूं। आप नीचे डिस्क्रिप्शन पर प्रूफ चेक कर सकते हैं। मैंने UPSC एग्जाम 2020 से एक से डेढ़ साल पहले जितने भी टॉपिक्स कवर कराए हैं उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं। और इवन अगर आप स्टेट civil services की तैयारी कर रहे हैं तो भी मैं आपको बता दूं कि यूपीपीसीएस 2020 एग्जाम से एक से डेढ़ साल पहले मेरे द्वारा पढ़ाए गए जितने भी टॉपिक्स रहे थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो आप चेक कर लीजिए और रेगुलरली लेक्चर्स को फॉलो करते रहिए। और गाइज, यहाँ पर अपन सभी सोर्सेज से news को कवर करते हैं। इसका मतलब यह है कि आपको कहीं और से Current Affairs की तैयारी करने की आवश्यकता नहीं है, फुल फ्लेज आपकी तैयारी यहीं पर ही करवाई जाती है। प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से अपन news को कवर करते हैं। इंग्लिश हिंदी दोनों में news कवर की जाती है। तो आप देख सकते हैं पेपर टू और पेपर थ्री के ये कुछ टॉपिक्स हैं जो आज अपन डिस्कस करने वाले हैं। एंड पीडीएफ पेड पैकेज को अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी फीस मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की है। इसमें आपको Daily लेक्चर्स की पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है, हैंडआउट नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं, आपके रिवीजन के लिए आपको वीकली कंपाइलेशन प्रोवाइड किया जाता है, आपको मंथली मैगजीन दी जाती है मात्र हंड्रेड रुपीज पूरे महीने की फीस में। अभी एक ऑफर भी चल रहा है, इस ऑफर को आप देख सकते हैं अगर आपको चाहिए तो। और बाकी इस पेड पैकेज को कैसे ज्वाइन करना है उसका पूरा इंस्ट्रक्शन यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। ये क्यूआर कोड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं पेमेंट करने के लिए, या फिर पेमेंट करने के लिए और भी डिटेल्स जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन पर दी हुई हैं, आप उसको चेक कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको मुझसे कुछ पूछना है, कोई जानकारी चाहिए पेड पैकेज से रिलेटेड या Current Affairs से रिलेटेड, तो आप मुझे फेसबुक पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। Kamlaksh jha के नाम से आप सर्च कीजिएगा फेसबुक पर, ये मेरी प्रोफाइल है। और अगर आप फेसबुक पर नहीं है तो सिंपली ये मेरा नंबर है nine seven one three two eight two eight three eight. ध्यान रहे इस नंबर पर कॉल नहीं करना है, कॉल अटेंड नहीं किए जाएंगे। आप एसएमएस के थ्रू या टेलीग्राम पर मैसेज करके मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा। और अगर आप टेलीग्राम पर हैं तो आप टेलीग्राम पर मुझे मतलब नीचे डिस्क्रिप्शन पर आप चेक करिए, टेलीग्राम का अपना एक चैनल भी है और ग्रुप भी है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो अब आपका समय ना वेस्ट करते हुए फटाक से अब lecture को शुरू। गाइस, बात करेंगे बर्ड फ्लू के बारे में। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। अभी चिड़ियाओं की डेथ जो है वो रिकॉर्ड की गई है केरला के अंदर, इवन राजस्थान में भी बर्ड फ्लू के केस सामने आए हैं।
तो केरला में दो डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर बर्ड फ्लू के केस आने के बाद केरला के अंदर अलर्ट जो है वो जारी कर दिया गया है। H five N eight virus जो है वो सामने आया है। ये इन्फ्लुएंजा ए वायरस का सब टाइप है जो कि डक्स में रिकॉर्ड किया गया है। जो डक होती है ना, बतख, उनमें ये रिकॉर्ड किया गया है, उन, उनमें ये बीमारी जो है वो सामने आई है। तो देखो यहां पर civil services ने पहले एच वन एन वन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था, UPSC ने भी और वेरियस स्टेट civil services ने भी, कि एच वन एन वन अभी रिसेंटली news में था, किससे एसोसिएटेड है ये। तो आपको याद रखना है एच फाइव एन एट के बारे में कि एच फाइव एन एट अभी रिसेंटली news में था, किससे एसोसिएटेड है ये, तो बर्ड फ्लू ये हम लोग को देखने को मिल रहा है। एवियन इन्फ्लुएंजा ए वायरस का सब टाइप ये हम लोग को देखने को मिल रहा है एच फाइव एन एट, ठीक है। तो एवियन इन्फ्लुएंजा या बर्ड फ्लू की बात करते हैं अपन, तो वायरल इन्फेक्शन है ये। और याद रखना कि बर्ड फ्लू सिर्फ चिड़ियाओं को नहीं होता है, बल्कि ह्यूमंस को भी और दूसरे एनिमल्स को भी हो सकता है, बट उसके चांसेस काफी रेयर होते हैं, बट फिर भी ह्यूमंस को भी होने की संभावना इसमें होती है। तो अगर कोई स्टेटमेंट आ जाए कि ह्यूमंस को बर्ड फ्लू नहीं होता है तो वो स्टेटमेंट गलत होगा। ह्यूमंस भी बर्ड फ्लू से इन्फेक्ट हो सकते हैं, या और दूसरे एनिमल्स भी या मैमल्स भी। हाईली कंटेजियस वायरल डिजीज है ये, काफी तेजी से फैलने वाली डिजीज है ये बर्ड फ्लू। जो फूड प्रोड्यूसिंग बर्ड जो हम लोग को देखने को मिलती है, जैसे चिकन हो गया, राइट, टर्कीज हो गई, क्वेल्स हो गया, गुनिया हो गई, फॉल हो गया, तो ये सब जो चिड़ियाएं होती हैं उनमें ये बर्ड फ्लू हम लोग को ज्यादा देखने को मिलता है। और इवन पेट बर्ड जो होती है, जिन चिड़ियाओं को घर में पाला जाता है, उनको भी ये वायरस हो सकता है और जंगली चिड़ियाओं को भी हो सकता है। और ओकेशनली मैमल्स को, जिसमें ह्यूमंस इंक्लूडिंग हम लोग को नजर आते हैं, यानी कि ह्यूमंस भी, तो उनको ओकेशनल तौर पर हो सकता है ये, राइट, बट उसकी चांसेस काफी कम होते हैं। और इन्फ्लुएंजा ए वायरस को क्लासिफाई किया जाता है सब टाइप्स में, जैसे कि ये इसका एक सब टाइप है एच फाइव एन एट, तो ऐसे काफी सारे सब टाइप्स होते हैं, बट जो सब टाइप्स होते हैं वो दो सरफेस प्रोटीन्स के ऊपर बेस्ड होते हैं। ये है हीमाग्लूटिनिन और न्यूरामिनिडेज। तो ये चीज मैंने आपको इसलिए बताई क्योंकि कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन भी बन सकता है कि जैसे न्यूरामिनिडेज लिखा हुआ आ जाए कि ये किससे एसोसिएटेड है, तो बर्ड फ्लू से एसोसिएटेड है, आपको तुरंत क्लिक होना चाहिए। इसके अलावा influenza A H five N eight virus की अपन बात करें तो पेरिस की एक world organisation for animal health है, इसने बताया है कि H five N eight influenza जो है ये एवियन इन्फ्लुएंजा, ये चिड़ियाओं की बीमारी है और ये टाइप ए इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण हो रही है। और ये ज्यादातर जो डोमेस्टिक पोल्ट्री की जो स्पीसीज हम लोग को नजर आती है, डोमेस्टिक पोल्ट्री यानी कि जो पोल्ट्री फार्मिंग आप देखते होंगे जहां पर मुर्गियों को मुर्गों को रखा जाता है एक साथ, है ना, पोल्ट्री फार्मिंग में, तो वहां पर चिकन्स होते हैं, टर्की होती है, क्वेल्स, गुनिया, फाउल और डक होते हैं, और, और भी दूसरी पेट बर्ड्स जो हैं और वाइल्ड माइग्रेटरी बर्ड्स जो हैं और वाटर फाउल है, तो इन सब जो स्पीसीज है चिड़ियाओं की, तो उनको ये बीमारी होने की संभावना ज्यादा है एच फाइव एन एट। तो ये चीज यहां पर बताई गई है। और क्या ये वायरस ह्यूमंस में ट्रांसफर हो सकता है? तो एच फाइव एन एट का अभी कोई भी केस सामने नहीं आया है ह्यूमन ट्रांसमिशन का, बट ऐसा नहीं है कि ह्यूमन में ट्रांसफर नहीं हो सकता। वैसे अपन ने बात करी कि बर्ड फ्लू जो है वो ह्यूमन को भी इन्फेक्ट कर सकती है, यानी कि बर्ड फ्लू ह्यूमन को भी हो सकता है। तो इसीलिए एच फाइव एन एट का अभी हालांकि कोई एविडेंस सामने नहीं आया, कोई ऐसी रिपोर्ट सामने नहीं आई कि ह्यूमन को एच फाइव एन एट वायरस हुआ है या ह्यूमन एच फाइव एन एट से इन्फेक्ट हुए हैं, अभी ऐसा नहीं आया है। बट ऐसा नहीं आया इसका मतलब ये नहीं कह सकते कि नहीं होगा, प्रिकॉशंस रखने की डेफिनेटली आवश्यकता है। तो ये चीज यहां पर बताई गई है। और इवन ये ऐसे भी केसेस सामने नजर नहीं आए कि ह्यूमन ने किसी इन्फेक्टेड बर्ड के अंडे को खा लिया या फिर, अ, उसका मीट खा लिया तो उसको ये वायरस हो गया, तो अभी ऐसा कोई केस सामने नहीं आया। बट फिर भी, अ, प्रिकॉशंस रखने की आवश्यकता है, सतर्क होने की आवश्यकता है, राइट। तो ये चीज यहाँ पर बताई जा रही है। अच्छा, इसके अलावा एक फैक्ट और जानो कि जब भी, भी कभी बर्ड फ्लू होता है तो बर्ड फ्लू को कंट्रोल कैसे किया जाता है? चिड़ियाओं को मारकर। जो भी इन्फेक्टेड स्पीसीज होती हैं उनको मार दिया जाता है, जिससे कि उनसे वायरस जो है वो दूसरी स्पीसीज में ना फैले। और मारने के अलावा अथॉरिटीज को ये ध्यान में रखना जरूरी होता है कि जो भी ये चिड़ियाओं को मारा जाता है तो वो जो चिड़ियाएं हैं तो उनको ऐसी जगह पे डिस्पोज करना जहां से वायरस का इन्फेक्शन जो है, यानी ये जहां से वो वायरस जो है वो स्प्रेड ना हो। और इवन जिन गाड़ियों में ये मरी हुई चिड़ियाओं को ले जाया जाता है या इन्फेक्टेड बर्ड्स को ले जाया जाता है, इवन उन बर्ड्स को भी आइसोलेट रखने की आवश्यकता होती है, क्वारंटीन में रखने की आवश्यकता होती है, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को होती है। तो याद रखिएगा, जैसे ही, अ, किसी मतलब जैसे किसी जगह पर बर्ड फ्लू हुआ तो उस जगह पर जितनी भी चिड़िया इन्फेक्टेड है उन सभी को मार दिया जाता है और उनको ऐसी जगह पर डिस्पोज किया जाता है जिससे कि इन्फेक्शन जो है वो फैले ना, राइट। तो ये चीज एक इंपॉर्टेंट हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक बर्ड फ्लू से रिलेटेड, इससे बाहर का आपसे और कुछ नहीं पूछा जाएगा। ईरान न्यूक्लियर डील, ये टॉपिक आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इस टॉपिक से रिलेटेड हर एक फैक्ट जो है वो आपको क्लियरली पता होनी चाहिए। तो इस टॉपिक को मैं आपको पहले भी पढ़ा चुका हूं और कई बार अपन ने आर्टिकल्स में ईरान न्यूक्लियर डील को डिस्कस किया हुआ है। अगर आप मुझे रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो आपको हर एक चीज ईरान न्यूक्लियर डील से रिलेटेड पता ही होगी डेफिनेटली, क्योंकि काफी क्रिस्टल क्लैरिटी से हर एक चीज मैंने आपकी कवर कराई हुई है। और अगर आपने अभी अभी ये लेक्चर देखना शुरू किया है तो 13 सितंबर 2020 के आप लेक्चर में जाइए और इस लेक्चर के 28 मिनट 1 सेकंड पर ये टॉपिक मैंने आपको पढ़ा है ईरान न्यूक्लियर डील का, इसको जरूर जाकर देख लीजिए। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको सिंपली यूट्यूब के सर्च कॉलम पे ये लिखना है 13 सितंबर 2020, उसके आगे मेरा नाम लिख देना कमलाक्ष। जो भी सर्च लिस्ट में सबसे पहला वीडियो आएगा वो ये आपका 13 सितंबर का ही वीडियो होगा। इस वीडियो के 28 मिनट 1 सेकंड पे ये टॉपिक देख लो अभी के अभी जाकर, राइट। तो आपको पूरी चीज क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी ईरान न्यूक्लियर डील के बारे में। तो देखिए, कुछ मैं चाहूंगा कि आप कुछ एग्जाम्पल्स लिखो, क्योंकि इंटरनेशनल रिलेशंस वाले जो टॉपिक्स होते हैं मेंस में, तो उसमें कुछ एग्जाम्पल्स आपको पता होने चाहिए और रिसेंट पास्ट के एग्जाम्पल आपको पता होने चाहिए दो कंट्री के रिलेशनशिप के बारे में। जैसे कि ईरान न्यूक्लियर डील की जब भी, भी बात होती है तो यूनाइटेड स्टेट्स और ईरान की बात तो होती ही होती है, क्योंकि आप जानते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ने ईरान के ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शन लगा दिए। इकोनॉमिक सैंक्शन का मतलब क्या होता है कि कोई भी कंट्री ईरान के साथ किसी भी प्रकार का ट्रेड नहीं कर सकती, और अगर ऐसा करेगी तो यूनाइटेड स्टेट्स उस कंट्री के ऊपर भी सैंक्शन लगा देगा जो कंट्री ईरान के साथ ट्रेड कर रही है या डील कर रही है, राइट। तो इस प्रकार का सैंक्शन जो है वो इकोनॉमिक सैंक्शन यूनाइटेड स्टेट्स ने ईरान के ऊपर लगा दिया, जिससे कि ईरान जो है वो, अ, अपनी, अ, मतलब कमाई वगैरह ना कर पाए।
किसी प्रकार से उसकी इनकम वगैरह जनरेट ना हो, क्योंकि इनकम उसकी तभी जनरेट होगी ना जब वो एक्सपोर्ट करेगा तेल वगैरह, राइट, और दूसरी चीजें वो एक्सपोर्ट वगैरह करे तब इनकम जनरेट होगी, दूसरी कंट्री के साथ ट्रेड रिलेशनशिप बनाएगा तब इनकम जनरेट होगी। तो यूनाइटेड स्टेट्स ने टोटली ये चाहा कि जो ईरान है वो इनकम जनरेट नहीं कर पाए, वो किसी भी प्रकार से अपनी इकोनॉमी को बूस्ट ना कर पाए एक्सपोर्ट के माध्यम से या इंटरनेशनल रिलेशनशिप के माध्यम से, तो उसको चूर करने के लिए, उसको घुटने पर बैठाने के लिए ये चीज जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स ने ईरान के साथ करी थी, राइट। और अभी कुछ समय पहले अपन ने बात भी करी थी कि ईरान ने डिक्लेयर कर दिया था कि यूनाइटेड स्टेट्स ने ईरान के ऊपर जो सैंक्शन लगाया है उसके कारण से अब Iran joint comprehensive plan of action या फिर ईरान न्यूक्लियर डील जो थी 2015 की, उसको अब वो नहीं मानेगा और यूरेनियम इनरिचमेंट करना शुरू कर देगा, यूरेनियम निकालना शुरू कर देगा। तो यही चीज हुआ है अभी ये news में कि ईरान ने शुरू कर दिया है मतलब अपने यूरेनियम के एनरिचमेंट को, राइट, और ये वॉयलेशन कर रहा है न्यूक्लियर डील का, और इसने एक्चुअली पहले ही बोल दिया था कि ये न्यूक्लियर डील को अब मानेगा नहीं, और ये चीज इसने साबित कर दी। इस, इसकी प्रोसेस जो है वो शुरू हो गई है यूरेनियम एनरिचमेंट की, और यूरेनियम से सीधे सीधे यूरेनियम का रिलेशनशिप जो होता है वो न्यूक्लियर वेपन से रिलेटेड होता है। और जहां बात होती है अगर ईरान जैसी कंट्री की, तो हम ये बिल्कुल भी जो है वो नहीं कह सकते कि ये जो यूरेनियम का एनरिचमेंट कर रहा है ये पीसफुल पर्पस के लिए कर रहा है, राइट, या फिर न्यूक्लियर रिसर्च पर्पस के लिए कर रहा है, बिल्कुल भी नहीं है, न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के लिए ही कर रहा है। क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स और इसके बीच, ईरान के बीच इतनी दुश्मन दुश्मनी जो है वो बढ़ गई है कि ये न्यूक्लियर वेपन डेफिनेटली बनाएगा और यूएसए को थोड़ा सा डराने के लिए, राइट। और बट यूएसए भी अपने आप में पीछे है नहीं, वो भी जो है वो एक्शन लेता ही है और उसने लिया भी था इवन, बट उसका एक्शन जो है वो एक बार फेल हो गया था, आपको शायद याद आ रहा होगा। तो ये जो मैं चीज आपको बता रहा हूँ ना एग्जाम्पल, ये आप नोट डाउन करते चलो, ठीक है, क्योंकि ये सब चीजें आपके मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है। मतलब अभी रिसेंट पास्ट के एग्जाम्पल, जैसे कि अभी कुछ समय पहले यूनाइटेड स्टेट्स ने ईरान के पास एक अपना स्पाई ड्रोन लेकर आया था, राइट, निगरानी रखने के लिए ड्रोन लेकर आया था, बट वो फेल हो गया था क्योंकि ईरान ने उसके ड्रोन को शूट कर दिया था, राइट। इसके अलावा दुश्मनी और भी ज्यादा तब बढ़ी जब यूनाइटेड स्टेट्स ने ईरान की एक मिलिट्री फोर्स जो है, यानी कि ईरान के अंदर आर्म्ड फोर्स की एक विंग है, उसका नाम है ईरान रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स। क्या है? Iran revolutionary guard corps. तो ये जो उसकी विंग है, इसको यूनाइटेड स्टेट्स ने टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया था कि ये टेररिस्ट ग्रुप है, यानी कि ईरान की एक मिलिट्री विंग को टेररिस्ट ग्रुप डिक्लेयर किया कि किसी कंट्री ने किसी दूसरी कंट्री की आर्मी की विंग को मिलिट्री ग्रुप जो है वो डिक्लेयर किया, तो ये बहुत बड़ी बात होती है। तो ये चीज सामने आई, तो उसमें और दुश्मनी जो है वो यूएसए और ईरान के बीच में बढ़ी। इसके अलावा यूएसए ने क्या किया था, इराक के अंदर ईरान का एक मेजर वहां पर मौजूद था और क्या नाम था, सुलेमानी, कसम सुलेमानी, तो ये उसका मेजर था, उसको उसने मार गिराया था। यूनाइटेड स्टेट्स ने स्ट्राइक कंडक्ट करी थी और उसमें ईरान का एक मेजर जो है वो भी मर गया था। तो इस प्रकार से दुश्मनी जो है वो ईरान और यूएसए के बीच में काफी बढ़ती जा रही है। और अभी हुआ क्या, इसने दोबारा से यूरेनियम एनरिचमेंट करना शुरू कर दिया है और इसने एक मतलब अपने लिए ही यानी कि एक गड्ढा खोद दिया एक प्रकार से, क्योंकि अभी कुछ समय पहले ही जो बाइडेन इलेक्शन जीते हैं। आप जानते हैं कि प्रेसिडेंट जो है वो नए हम लोग को यूनाइटेड स्टेट्स के जो बाइडेन देखने को मिल रहा है, बट अभी जो है वो व्हाइट हाउस में वो शिफ्ट नहीं हुए, वो होंगे। तो उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि ये जॉय बिडेन जो है वो ईरान के साथ बातचीत करेंगे, नेगोशिएशन करेंगे और उसके ऊपर से इकोनॉमिक सैंक्शन हटाएंगे। बट क्या हो गया, इसने इसकी इस हरकत के कारण, यूरेनियम एनरिचमेंट के कारण जो उसने अभी शुरू किया है, इसके कारण जो है वो ये वाली मतलब बातचीत शायद अब जो है वो नहीं हो पाएगी यूएसए और ईरान के बीच में, क्योंकि जॉय बिडेन जो है वो शायद अब नहीं करेंगे बातचीत, पहले तो फिर भी कर सकते थे, बट इसने अब ये जो रिज्यूम कर दिया अपना यूरेनियम एनरिचमेंट को, तो उसके बाद डेफिनेटली नहीं करेंगे। इसमें एक फैक्ट आपको पता होना चाहिए कि ये फोर्डो न्यूक्लियर फैसिलिटी कहां पर है, तो ईरान में है। तो ये इसकी लोकेशन भी आप देख लो, ये न्यूक्लियर फैसिलिटीज हम लोग को ईरान के अंदर देखने को मिल रही है। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके ये पूरी न्यूक्लियर फैसिलिटी एक बार देख सकते हो। तो ये फोर्डो आपको दिखाई दे रहा है, ये यहाँ पर हम लोग को नजर आ रहा है फोर्डो, राइट। तो ये यूरेनियम एनरिचमेंट फैसिलिटी है इसकी ईरान में, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये है स्ट्रेट ऑफ होर्मुज हम लोग को यहाँ पर नजर आता है, ये ईरान का मैप है, इसके बगल में ये पाकिस्तान है, उसके बगल में आप देखेंगे तो इंडिया आपको दिखाई देती है, ठीक है। तो ये चीज आप लोग को बस बेसिक सा फैक्ट एक पता होना चाहिए इसके बारे में। और बाकी ये joint comprehensive plan of action वो डिटेल में तेरह सितंबर को पढ़ाया हुआ है, उसको जरूर आप देख लेना। और गाइस इसमें एक चीज बस और आप ध्यान में रखो, U two thirty five direct question ये बन सकता है प्रीलिम्स में, यू टू थर्टी फाइव जो है वो किससे एसोसिएटेड है, तो यूरेनियम से एसोसिएटेड है। ये हम लोग को यूरेनियम देखने को मिलता है यू टू थर्टी फाइव, ठीक है, यूरेनियम है ये, ठीक है। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, बट बाकी और ज्यादा इसमें डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं, जितना मैंने आपको बताया वो आप थोड़ा सा ध्यान में रखो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से और प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। जेसीपीओए ये वाला टॉपिक जरूर पढ़ लेना, प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट। एंटी कन्वर्जन लॉ के बारे में यहाँ पर बात हो रही है गाइस, तो देखो रिपीटेड टॉपिक है और मैंने इसलिए इस टॉपिक से रिलेटेड सेपरेट सेपरेट वीडियोस आप लोग के लिए बना के रखे हुए हैं, राइट, जिससे कि आपको पूरी चीज क्रिस्टल क्लियर जो है वो ये लव जिहाद वाले टॉपिक से रिलेटेड हो जाए या एंटी कन्वर्जन लॉ से रिलेटेड हो जाए। तो उत्तर प्रदेश के कानून के बारे में भी बात करी अपन ने, मध्य प्रदेश के कानून के बारे में भी बात करी। तो ये सेपरेट वीडियोस ऑलरेडी आपके बने हुए हैं, जिन्होंने देख लिया है एक बार रिवाइज कर लो, क्योंकि ये टॉपिक 99% अब इस टॉपिक के चांसेस हैं प्रीलिम्स और मेंस दोनों में पूछे जाने के। तो इस टॉपिक को अच्छे से आप देखो, सेपरेट वीडियो जो है वो आप लोग के लिए बना के रखे हुए हैं। जिन स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी देख लिए हैं बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं देखे हैं और ऑलरेडी जिन्हें देख लिया एक बार रिवाइज जरूर कर लेना, राइट, आपके नोट्स वगैरह से आज ही करो रिवाइज, ये आपका टास्क है, ठीक है। तो ये फिर से रिपीट हुआ था ये वाला टॉपिक, तीन कानून के बारे में बात हुई है कि एमपी कैबिनेट ने जो ये पास किया है एक नया कानून मध्य प्रदेश के अंदर, जो यहाँ पर आपको पढ़ाया हुआ है ऑलरेडी। उत्तर प्रदेश के कानून के बारे में भी जो मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, तो उसमें कॉमन फीचर क्या क्या है, तो और इसमें मैं इसमें हर एक चीज जो बताई गई है वो आपको ऑलरेडी डिटेल में जो है वो डिस्कस करवाई जा चुकी है, राइट। बट आप ये पूरा पूरा वीडियो आप देखिए, ठीक है, आपको पूरी चीज जो है वो क्रिस्टल क्लियरिटी हो जाएगी। आप सिंपली अगर आपके पास ये पीडीएफ नहीं आती इन लेक्चर्स की, आप सिंपली यूट्यूब के सर्च कॉलम पे लिखिएगा लव जिहाद, ठीक है, लव जिहाद लिख दीजिएगा, उसके आगे मेरा नाम लिख देना कमलाक्ष। तो देखिएगा आप सर्च लिस्ट में जो वीडियो आएगा तो वो अपने चैनल से जो भी वीडियोस होंगे तो वो आप देख लीजिएगा, या फिर ये वाले टॉपिक को आप देख लो, ठीक है, मध्य प्रदेश लव जिहाद पर नया कानून वाले टॉपिक को, तो उसमें भी मैंने बताया हुआ है कि उत्तर प्रदेश वाला टॉपिक आपको कहां पर मिलेगा। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ये सब, ठीक है, तो इनके बारे में क्रिस्टल क्लैरिटी आपको होनी चाहिए। अच्छा, यहाँ पर एक चीज बस ये ध्यान में रखो, इस आर्टिकल के अंदर एक नई चीज है बर्डन ऑफ प्रूफ वाली।
तो बर्डन ऑफ proof का मतलब क्या होता है, पहले तो मैं आपको ये समझा देता हूं। बर्डन ऑफ proof का मतलब होता है कि कौन साबित करेगा कि गुनाह हुआ है, तो उसका बर्डन यानी कि साबित करने का बर्डन किसके ऊपर होगा, यानी कि, अ, क्राइम, अ, को साबित करने की जिम्मेदारी किसके ऊपर होगी। तो देखो, मध्य प्रदेश का कानून और उत्तर प्रदेश का कानून जो है और हिमाचल प्रदेश का कानून जो है वो इस बर्डन ऑफ proof को लेकर क्या कहता है, तो इसको अपन देखेंगे। तो मध्य प्रदेश के अंदर जो भी यानी कि जिसका, अ, रिलीजन कन्वर्ट हुआ है, जिसका धर्म परिवर्तन हुआ है, तो उनको साबित करना होगा कि उनके साथ फोर्सफुली जो धर्म जो है वो उनका कन्वर्ट किया गया है या फिर वो अपनी मर्जी से हुआ है। तो जिसका धर्म कन्वर्ट हुआ है तो उसको साबित करना होगा, बर्डन ऑफ proof उसके ऊपर आएगा मध्य प्रदेश के कानून में भी और हिमाचल प्रदेश के कानून में भी, राइट। बट उत्तर प्रदेश के कानून में क्या चीज है, जिन्होंने धर्म परिवर्तन किया उनको जो है वो प्रॉपर स्टेटमेंट देकर बताना होगा कि उन्होंने जो धर्म परिवर्तन किया है वो फोर्सफुली नहीं किया है। तो उत्तर प्रदेश के कानून के अंदर जिसने किया है, राइट, तो उसकी जिम्मेदारी होगी कि, अ, बताना, पेश करना पूरी चीजें कि उसने जो धर्म परिवर्तन किया है वो किसी मतलब सामने वाले का जिसका धर्म परिवर्तन हुआ है उसके ऊपर दबाव नहीं डाला है, फोर्सफुली रिलीजियस कन्वर्जन नहीं किया है उसने, राइट। तो ये जिम्मेदारी जो होगी जिसने किया है उसके ऊपर उत्तर प्रदेश में। और एमपी और हिमाचल प्रदेश ने में, अ, जिसका धर्म कन्वर्ट हुआ है, यानी कि जो खुद जिसने अपना धर्म चेंज किया है, राइट, कन्वर्ट किया है, तो उसको बताना होगा कि उसके ऊपर कोई अत्याचार नहीं हुआ है या फिर हुआ है, जो भी है, यानी कि प्रूफ जो है वो उसको देना होगा जिसका धर्म परिवर्तन हुआ है। तो ये भी एक डिफरेंस जो है वो अच्छा आप थोड़ा ध्यान में रखो, क्योंकि ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड हर एक चीज आपको अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। तो वो वीडियोस आप देख लेना, उसमें तो पूरी चीज अच्छे से क्रिस्टल क्लियर आपकी करवा दी है। इसमें एक पॉइंट और है बर्डन ऑफ proof का, ये जरूर ऐड कर लेना आपके नोट्स पे, और आप पुराने अगर आपने नोट्स बना के रखे होंगे उसके, तो उसमें ये वाली चीज भी जरूर ऐड कर देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाली क्रिस्टल क्लैरिटी भी आपको होनी चाहिए। गाइस, किसी व्यक्ति के पास कोई पेट हो, यानी कि कोई जानवर वगैरह हो उसके पास, और वो व्यक्ति अगर उस जानवर को मारता पीटता हो, उसको मिसहैंडल करता हो, तो ऐसे व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई की जाती है। और ये prevention of cruelty to animals care and maintenance of cage property animals rules 2017 के तहत हमें देखने को मिलती है। यानी कि मोटे-मोटे तौर पर ये जो रूल्स है वो इसलिए बनाया गया है जिससे कि एनिमल्स के ऊपर कोई अत्याचार ना करे, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। तो ऐसे कानून को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि रद्द कर दिया जाए, खत्म कर दिया जाए, खारिज कर दिया जाए। ऐसा क्यों कहा, तो इस पर अपन थोड़ी बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आ रही थी, जैसे कि, अ, कुछ फार्मर्स हैं या कुछ ऐसे लोग हैं जो कि कैटल्स वगैरह के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है, गायों के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, अपने पेट के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, अपने लाइवलीहुड के लिए, जैसे कि दूध बेचकर क-, कमाई करते हैं वो। तो अगर ऐसे इंसान के खिलाफ अगर कार्रवाई होती है, अ, ये क्रूएल्टी एक्ट की, कार्रवाई कि वो उस जानवर को जो है वो मिसहैंडल कर रहे हैं, उसको मारपीट कर रहे हैं, उसके ऊपर अत्याचार कर रहे हैं, तो ऐसे व्यक्ति के ऊपर जब कार्रवाई होती है तो उस जो स्पीसीज है, जानवर जो है, उसको उस उसके ओनर से छीन लिया जाता है और उसके जानवर की सिक्योरिटी के लिए, सेफ्टी के लिए उस जानवर को जो है वो गौशाला वगैरह भेज दिया जाता है, गौशाला भेज दिया जाता है, चिकित्सालय भेज दिया जाता है, पिंजर पोल भेज दिया जाता है, और भी ऐसी जगह भेज दिया जाता है जहां पर वो एनिमल जो है वो सुरक्षित रहे, राइट। फिर बाद में अथॉरिटीज इस एनिमल को एडॉप्शन के लिए भी जो है वो दे सकती है, यानी कि किसी को दान वगैरह भी दे सकती है कि कोई अडॉप्ट कर ले इस एनिमल को। तो ऐसी चीज भी हम लोग को देखने को मिलती है। तो इस एनिमल एनिमल की प्रोटेक्शन के लिए ऐसा होता है। बट प्रॉब्लम क्या है इस रूल्स में या इस कानून के अंदर कि एक व्यक्ति के ऊपर सिर्फ संदेह ही अगर हो, यानी कि सस्पिशन के तौर पर ही किसी व्यक्ति की जो कैटल है, उसकी जो उसकी जो स्पीसीज है वो उससे छीन ली जाती है, राइट। सिर्फ संदेह होने पर भी, यानी कि उस व्यक्ति ने उस जानवर को मारा पीटा ना भी हो, सिर्फ अगर उसके ऊपर आरोप ही क्यों ना लग गया हो इस रूल्स के तहत, तो उसकी जो स्पीसीज है वो उससे छीन ली जाती है और गौशाला वगैरह भेज दी जाती है। तो ये एक स्थिति है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है कि काफी सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने जानवर को मिसहैंडल नहीं किया है, मारा पीटा नहीं है, बट फिर भी अगर उनके खिलाफ ये वाली कार्रवाई हो रही है तो उनका जो लाइवलीहुड है वो भी जो है वो नुकसान हो रहा है, यानी कि उनके लाइवलीहुड का भी, राइट। क्योंकि उनका जो पूरा ऑब्वियस ही बात है कि वो कमाई जो कर रहे हैं वो उस एनिमल के कारण ही कर पा रहे हैं, राइट। बट अगर उनके ऊपर अगर कोई इस प्रकार से आरोप लग जाता है और उनसे एनिमल छिन जाता है तो ये बड़ी दिक्कत जो है वो हो जाती है। तो इसको देखते हुए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि इस पर्टिकुलर रूल को जो है वो खारिज किया जाए, इसकी जगह जो है वो कुछ ऐसा रूल लाया जाए जिसमें कि कार्रवाई होने के बाद जो है अगर जजमेंट निकलता है, सामने वाला व्यक्ति गिल्टी पाया जाता है, तब उसकी स्पीसीज जो है वो उसे छीनी जाए, या फिर टेम्पररी बेसिस पर स्पीसीज को जो है वो कहीं ऐसी लोकेशन पर रख दिया जाए, फिर बाद में कार्रवाई होने के बाद उस स्पीसीज को व्यक्ति को वापस दे दिया जाए। और थोड़ा सा फास्ट ट्रैक जो है वो कोर्ट इसके लिए होनी चाहिए कि जिससे कि मामला जो है वो जल्दी सॉल्व हो जाए, स्पेशली ऐसे व्यक्तियों के अगेंस्ट जो मामला लगता है जो व्यक्ति उस एनिमल के ऊपर अपना जीवन, यानी कि उनका मतलब एनिमल के ऊपर उनका जीवन जो है वो निर्भर रहता है, यानी कि उनका लाइवलीहुड उस एनिमल के ऊपर डिपेंडेंट रहता है। जैसे कि दूध बेचने वाले जो लोग होते हैं, राइट, तो उनका जो पूरा ऑब्वियस ही बात है कि उनका लाइवलीहुड उस एनिमल के ऊपर ही बेस्ड है। और अगर ऐसे व्यक्ति के ऊपर ये वाला आरोप लग जाए कि वो व्यक्ति जो है वो अपनी गायों को जो है वो मिसहैंडल कर रहा है, उसको मारपीट रहा है, और उसके खिलाफ अगर इस कानून के तहत कार्रवाई की जाए तो सबसे पहली चीज तो उसकी गाय जो है वो उसे छिन जाएगी, गौशाला वगैरह भेज दिया जाएगा उसकी गाय को, और कार्रवाई चलती रहेगी। तो उस बीच क्या होगा आ, उसका, और केसेस अगर लंबा खिंच रहा है तो ऑब्वियस ही बात है कि उसका लाइवलीहुड भी जो है वो डैमेज हो रहा है, राइट, उस पर नुकसान पहुंच रहा है, तो उसका उसकी जो कमाई का सोर्स है वो खत्म हो गया। तो ये एक इशू है। ऐसी गंभीरता को देखते हुए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज करने की बात करी है। तो यही चीज है। और ये वाला जो कानून है उसके बारे में मैंने आपको एक बेसिक आइडिया दे ही दिया। तो ये basically prevention of cruelty to animals act 1960 के अंडर आता है।
इसमें मजिस्ट्रेट जो है वो एक व्यक्ति की जो गाय है वो जब्त कर सकते हैं या एनिमल जो है वो जब्त कर सकते हैं। ऐसे व्यक्ति का एनिमल जब्त कर लिया जाता है जिस व्यक्ति के खिलाफ इस कानून के तहत जो है वो कार्रवाई होती है। यानी कि ऐसे व्यक्ति के ऊपर अगर आरोप लगा होता है कि वो व्यक्ति एनिमल को मिसहैंडल कर रहा है, मारपीट रहा है, तो उससे वो एनिमल छीन लिया जाता है और फिर कहाँ कहाँ पर भेज दिया जाता है, मैंने आपको ऑलरेडी बताई दिया। इवन जो अथॉरिटी जो है वो एनिमल्स को एडॉप्शन के लिए भी दे सकती है, तो ये वाली चीज भी हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसकी आपको एक जानकारी होनी चाहिए। बजट सेशन को लेकर ये news हमें देखने को मिली थी। हालांकि news is not important, but mainly आपको कुछ फैक्ट्स पता होनी चाहिए, स्पेशली एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। तो मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, टोटल कितने सेशन होते हैं नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए पार्लियामेंट के अंदर, और उसका नाम भी लिखकर बताइए कौन सा कौन सा सेशन होता है, राइट। और एक क्वेश्चन है मेंस का आप लोगों के लिए, आज ही आपको इसका आंसर लिख कर देना है कि पार्लियामेंट्री सेशन क्यों इंपॉर्टेंट होता है और संसदीय सत्र का महत्व क्या है, तो इसके बारे में आपको लिखना है। 120 वर्ड्स में इसका आंसर आपको लिखना है। पेन और पेपर पर आंसर लिखिएगा, नीचे कमेंट बॉक्स पर ये वाला आंसर मत लिखिएगा, पेन से पेपर पर लिखिएगा। और इसकी फोटो खींचकर आप अपने टेलीग्राम का जो अपना ग्रुप है वहां पर शेयर कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको टेलीग्राम के चैनल और ग्रुप की लिंक मिल जाएगी, तो वहां पर ये वाला आंसर आप 120 वर्ड्स में लिखकर शेयर कीजिए कि पार्लियामेंट का सेशन क्यों इंपॉर्टेंट होता है, राइट। और अभी ये बजट सेशन का टॉपिक news में इसलिए था क्योंकि ये भी बताया जा रहा है कि एक्सपेक्टेशन ऐसी रखी गई है कि शायद हो सकता है बजट सेशन इस बार, और उसमें प्रॉपर तरीके से कोविड नाइनटीन के मेजर्स को फॉलो किया जाएगा, मतलब जो सेफ्टी मेजर्स वगैरह जो हमें देखने को मिलते हैं उनको फॉलो किया जाएगा, स्ट्रिक्ट फिजिकल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स वगैरह होंगे, राइट। तो ये ऐसा हो सकता है, हमें शायद देखने को मिल सकता है, राइट। बट अभी क्लैरिटी इसमें यह भी नहीं है कि क्वेश्चन आवर को जो सस्पेंड हो गया था मानसून सेशन के दौरान, तो वो क्या इस बार पार्ट रहेगा क्वेश्चन आवर की नहीं रहेगा। तो आपको देखो क्वेश्चन आवर के बारे में पता होना चाहिए, जीरो आवर के बारे में पता होना चाहिए, प्रॉपर जो पार्लियामेंट का बिजनेस है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, उसका जो शेड्यूल है उसके बारे में थोड़ी जानकारी होनी चाहिए। एक जीरो आवर करके मैंने एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहें तो वाला वीडियो देख सकते हैं जीरो आवर का, उसमें भी बहुत सारी चीजें इससे रिलेटेड, सेशन से रिलेटेड मैंने एक्सप्लेन की हुई है आप लोगों को। तो देखिए आर्टिकल 85 का भी एक फैक्ट आपको बताना चाहिए कि आर्टिकल 85 के अकॉर्डिंग दो पार्लियामेंट सेशन के बीच में जो गैप होना चाहिए वो छह महीने से ज्यादा का नहीं होना चाहिए। तो मैक्सिमम सिक्स मंथ्स के अंदर ही अंदर दो सेशन कंडक्ट होने चाहिए, राइट। तो ये चीज यहां पर दो सेशन यानी कि मतलब दूसरा सेशन जो है वो छह महीने के अंदर ही अंदर शुरू हो जाना चाहिए, तो गैप नहीं होना चाहिए दो सेशन के बीच में छह महीने से ज्यादा का। और ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, स्टेटमेंट वाइज पहले पूछे जा चुके हैं, दोबारा से पूछे जा सकते हैं civil services के अंदर कि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पर भी मेंशन नहीं है कि पार्लियामेंट की बैठक कितने दिनों की होगी, कितने दिनों तक पार्लियामेंट का सेशन चलेगा, कहीं पर भी मेंशन नहीं है, राइट। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। तो ये है बेसिक सी चीज जो कि news में थी।
गाइस, जून में हम लोग अपने साइंटिस्ट रिसर्चर को भेजेंगे आर्कटिक एक्सपीडिशन के लिए, यानी कि आर्कटिक क्षेत्र में जाकर रिसर्च करने के लिए। तो इसको लेकर ये टॉपिक हमें news में देखने को मिला। तो कुछ फैक्ट जानते हैं। तो हमारा पहला साइंटिफिक एक्सपीडिशन आर्कटिक के लिए अगस्त के पहले हफ्ते में हुआ था 2007 में, और ये इंटरनेशनल रिसर्च फैसिलिटी का उपयोग करते किया गया था, जो कि नॉर्वे की स्पिट्सबर्जन आइलैंड पर हम लोग को देखने को मिलता है। तो देखो नॉर्वे की लोकेशन आप देखो, ये अफ्रीका है, अफ्रीका के ऊपर यूरोप है। आप ग्रीनलैंड से इस तरफ जाओगे ईस्ट की तरफ तो ये आपको नॉर्वे आइलैंड दिखाई देगा, ठीक है। नॉर्वे कंट्री यहाँ पर है, उसका आइलैंड ये हम लोग को देखने को मिलता है। और ये स्पिट्सबर्जन आपको ये एरिया जो है वो दिखाई देता है। तो यहाँ पर हम लोगों ने रिसर्च वगैरह कंडक्ट करी थी, हमारे साइंटिस्ट रिसर्चर यहाँ पर जाकर रिसर्च कंडक्ट कर रहे थे। और इंडिया हर साल गर्मियों पे और सर्दियों पे अपने साइंटिस्ट को भेजती है, साइंटिफिक टीम को भेजती है स्टडी कंडक्ट करने के लिए आर्कटिक एरिया पर, राइट। और ये glaciology, hydrochemistry, microbiology, atmospheric science ऐसी फील्ड पर स्टडी कंडक्ट की जाती है। तो इसका एक आपको आइडिया होना चाहिए। इंडिया सिग्नेटरी है आर्कटिक ट्रीटी की भी और एंटार्क्टिक ट्रीटी की भी। हमारे दो रिसर्च स्टेशन हैं एंटार्क्टिका के अंदर। अगर अपन बात करें भारती की, जिसकी शुरुआत 2012 में हुई थी, और मैत्री जो कि 1988 से हमें देखने को मिल रहा है, राइट, हमारा रिसर्च स्टेशन। इसके अलावा आर्कटिक काउंसिल के अंदर इंडिया के पास ऑब्जर्वर स्टेटस है, ठीक है। तो ये बस बेसिक फैक्ट्स हैं जिसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए। पैंगोलिन पिछले एक साल में काफी ज्यादा चर्चा में रहने वाला ये स्पीसीज है, और आप जानते होंगे इस स्पीसीज के बारे में थोड़ी बहुत चीजें, जैसे कि इस स्पीसीज के पास कोई भी अगर खतरा आता है या कोई इसको लगता है कि इसके आसपास कुछ खतरा है, तो ये अपने आप को एक बॉल के शेप का बना लेता है, राइट। ये पूरा गोल घूम जाता है, रोल हो जाता है और बॉल के शेप का अपने आप को बना लेता है, राइट, जिससे कि खतरे से ये बच सके। तो ये पैंगोलिन स्पीसीज है और कोरोना वायरस के फैलने का भी एक कारण पैंगोलिन स्पीसीज है। तो बैट के अलावा ये भी कहा जाता है, चमगादड़ों के अलावा, कि कोरोना वायरस पैंगोलिन से भी फैला है। तो ये भी एक आपको जानकारी होनी चाहिए। तो ओडिशा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अभी क्या कर रही है, अभी बेसिकली काफी स्ट्रिक्ट तरीके से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की मॉनिटरिंग कर रही है, ये चेक करने के लिए कि पैंगोलिन की पोचिंग, स्मगलिंग वगैरह जो है वो कहाँ कहाँ पर हो रही है, और पैंगोलिन का जो इलीगल ट्रेड जो होता है, तो वो जो ऑनलाइन ट्रेड जो हो रहा है, तो उसकी जानकारी लेने के लिए उसकी निगरानी रख रही है ओडिशा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। तो इसलिए ये टॉपिक news में था। पैंगोलिन से रिलेटेड फैक्ट जानते हैं तो ये एक लौता स्केली मैमल हमारे प्लेनेट में, अर्थ में देखने को मिलता है। CITES के अकॉर्डिंग इसकी क्लास का ये सबसे ज्यादा इलीगली ट्रेडेड वर्टिब्रेट के तौर पर हमें नजर आता है। सबसे ज्यादा ट्रेड जो होता है वो इसकी क्लास की स्पीसीज में पैंगोलिन का ही हमें देखने को मिलता है, राइट। और आठ स्पीसीज पूरे दुनिया भर में पैंगोलिन की पाई जाती है। इंडिया में दो स्पीसीज पाई जाती हैं, एक चाइनीज पैंगोलिन जो कि ज्यादातर नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में पाई जाती है, और दूसरी इंडियन पैंगोलिन हमें देखने को मिलती है। चाइनीज पैंगोलिन IUCN की रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज के तौर पर है। इंडियन पैंगोलिन एंडेंजर्ड कैटेगरी की स्पीसीज के तौर पर हम लोग को देखने को मिलती है, लिस्ट है।
और Indian wild life protection act 1972 के शेड्यूल वन में भी इसको संरक्षण दी गई है। तो ये बस बेसिक फैक्ट्स हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए पेंगोलिन से रिलेटेड। फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन, देखो टॉपिक नाम से ऐसा लग रहा है कि पता नहीं कितना डिफिकल्ट टॉपिक होगा ये, बट बहुत ही इजी सा टॉपिक है। यहां पर सिंपल सा आपको कॉन्सेप्ट समझना है कि इसमें लिखा क्या है। इसमें लिखा है डीसल्फराइजेशन, राइट। इसका मतलब क्या है कि सल्फर को रिमूव करना, डीसल्फराइजेशन, और गैस में से सल्फर को रिमूव करने की बात की जा रही है। तो देखिए जितनी भी फैक्ट्रीज वगैरह हम लोग को नजर आती है, देखने को मिलती है, आप सभी जानते हैं कि फैक्ट्री का जैसे ही नाम लो, इंडस्ट्री का जैसे ही नाम लो, दिमाग में एक बार क्लिक होता है कि अरे यार वहां से बहुत धुआं निकलता है, क्योंकि फैक्ट्री की इमेज हमारे, मतलब फैक्ट्री की जब भी, भी हम लोग सोचते हैं, इमेजिनेशन करते हैं, तो हमारे सामने इसी प्रकार की इमेज बनती है, राइट। ये फैक्ट्री है, धुआं निकलता हुआ हमें दिखाई देता है, तो ये क्या है, पॉल्यूशन वगैरह है। तो पॉल्यूशन लेवल आज की डेट में ऑलरेडी इंक्रीज होता जा रहा है और ये बड़ी प्रॉब्लम हमारी, हमारी कंट्री में, ना सिर्फ हमारी कंट्री में है बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड ये प्रॉब्लम हम लोग को देखने को मिलती है। हमारी कंट्री में एयर क्वालिटी कितनी पुअर होती जा रही है, राइट। तो आज की डेट में हम लोग क्या फोकस कर रहे हैं कि एयर क्वालिटी इंप्रूव रहे, पॉल्यूशन कम से कम हो, इस पर हम लोग फोकस करते हैं, राइट, कि एमिशन लेवल जो है वो डिक्रीज हो, राइट। तो इस पर हमारा फोकस रहता है। तो ये जो फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन है ये क्या है, तो ये बेसिकली गाइस एक प्रोसेस होती है जिसके तहत गैसेस में से सल्फर डाइऑक्साइड को हटाया जाता है, रिमूव किया जाता है, और भी काफी सारे जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं जैसे सल्फर डाइऑक्साइड हो गया और भी कुछ पॉल्यूटेंट्स हो गए, तो उनको जो है वो हटाया जाता है। अब कैसे हटाया जाता है, इसमें वेट स्क्रबिंग का उपयोग किया जाता है और भी काफी सारी टेक्नोलॉजी होती है तो इसमें उपयोग होता है, जिसमें कि जो डर्टी गैस वगैरह होती है, पॉल्यूटेड गैस वगैरह होती है, वो इस प्रकार से इसके अंदर जो है वो जाती है इस डिवाइस के अंदर, और फिर यहाँ पर जो है इस डिवाइस के अंदर हम लोग को देखने को मिलता है कि प्रोसेस होती है और फिर क्लीन एयर जो है वो बाहर निकलती है। तो इसमें आपको इतना आर एन डी करना नहीं है क्योंकि आप जो है वो civil services की तैयारी कर रहे हो, ना कि किसी मतलब टेक्निकल एग्जाम की, तो इसमें आपको ज़्यादा आर एन डी करने की आवश्यकता नहीं। स्टूडेंट क्या इसमें आर एन डी करने लगते हैं, हर एक चीज़ पढ़ने लगते हैं, कोई सेंस नहीं है। सिंपल सा आपको ये टर्म पूछा जाएगा, उससे ज़्यादा और कुछ नहीं पूछा जाएगा कि ये टर्म जो है वो क्या है। अभी रिसेंटली news में था, तो ये एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि लगाई जाती है फैक्ट्रीज वगैरह में जहां से धुआं निकलता है, तो वहां से उस धुएं को ये साफ करती है, ठीक है। फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन, इसका मतलब ही है, ये हम लोग को देखने को मिलता होता है, राइट। तो पॉल्यूटेंट गैस वगैरह जो होती है उसको मतलब गैसेस में से पॉल्यूटेंट्स को रिमूव करती है और क्लीन एयर जो है वो रिलीज करती है। तो ये चीज हम लोग को नजर आती है। और अभी मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने प्रपोजल रखा है एक डेडलाइन कि जितनी भी पावर प्लांट्स वगैरह है, फैक्ट्रीज है, इंडस्ट्रीज है जो कि कोल से चल रही है, कोल को जला के, क्योंकि आप जानते हैं कि इस कोयला जब जलता है तब वो पोल्यूशन रिलीज करता है, पॉल्यूटेंट्स एनवायरनमेंट में रिलीज करता है, है कि नहीं। कोल जब जलता है तो, कोयला जब जलता है तो, है कि नहीं। तो जितने भी पावर प्लांट्स हैं जो कि कोल फायर्ड फायर्ड है, जहां पर को, कोयले को जलाकर जो है वो एनर्जी जनरेट की जाती है, तो वहां पर बताया जा रहा है कि एमिशन नॉर्म्स, नए एमिशन नॉर्म्स जो है वो उनको अडॉप्ट करना है, उनको एमिशन स्टैंडर्ड के साथ कंप्लाई करना है, यानी कि उनको इंस्टॉल करना है फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन यूनिट्स को, इस डिवाइसेस को जो है वो उनको अपनी फैक्ट्री में इंस्टॉल करना है, जिससे कि कम से कम पॉल्यूटेंट जो है वो एनवायरनमेंट में रिलीज हो। पहले भी इस प्रकार की इन्होंने डेडलाइन लेकर आए थे, सेंटर ने 2017 डेडलाइन सेटअप करी थी, फिर बाद में जाकर डेडलाइन 2022 कर दी। अलग अलग क्षेत्र के लिए अलग अलग डेट जो है वो फिक्स की गई थी और अब जो है वो नई डेट मतलब नई डेडलाइन सामने आ रही है, बट डेट्स वगैरह हम लोग को यहाँ पर नहीं नजर आ रही है। बट इसमें एक इशू ये है कि पावर टेरिफ जो है, जो हमारे घर में जो इलेक्ट्रिसिटी आती है ना, पावर जो हम लोग को देखने को मिलती है, तो शायद जो है वो इसके कारण, यानी कि एक नए नॉर्म्स को अडॉप्ट करने के कारण पावर टैरिफ जो है वो इंक्रीज होगा, क्योंकि ये यूनिट्स वगैरह लगाई जाएंगी, इंस्टॉल की जाएंगी। अब यूनिट्स इंस्टॉल की जा रही है तो कैपिटल एक्सपेंडिचर हो रहा है, तो उसके कारण क्या होगा, हमें देखने को मिलेगा कि उस एक्सपेंडिचर को जो है वो मतलब रिकवर करने के लिए टैरिफ्स जो है वो इंक्रीज होंगे ही होंगे। तो ये वाली चीज जो है वो ऐसी बताई जा रही है, राइट। बट बाकी अभी के लिए आपको सिंपली इस टॉपिक के अंदर फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन समझना था, जो कि सिंपल सी चीज है कि पॉल्यूशन लेवल को डिक्रीज करने के लिए ये डिवाइस होती है जो कि फैक्ट्रीज वगैरह में लगाई जाती है, और सल्फर के ऊपर ये बेसिकली काम करती है कि सल्फर जो है वो रिलीज ना हो, और भी काफी सारे पॉल्यूटेंट्स पर फोकस करती है, ठीक है, स्पेशली सल्फर डाइऑक्साइड पर इसका फोकस होता है इस यूनिट का। तो ये चीज है जिसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए। आज काफी रिपीटेड टॉपिक आ रहे हैं, तो ये सब जितने भी टॉपिक्स हैं वो आपके एज अ होमवर्क के तौर पर ही हैं। तो ये फेसलेस टैक्स स्कीम है, ये वाला टॉपिक भी रिपीटेड है। फेसलेस आईटी जो है इसके बारे में मैंने आपको पढ़ाया था 30 सितंबर को, इक्यावन मिनट अट्ठारह सेकंड पे ये टॉपिक आपको मिलेगा। और इवन आप एक transparent taxation honouring the honest platform, इसको भी आप देख लो तो और अच्छे से आपको क्लियरिटी हो जाएगी ये मतलब मतलब हम लोग किस डायरेक्शन पे जो है वो काम कर रहे हैं, राइट। मतलब जैसे टैक्स, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज होती है टैक्स कलेक्शन, क्योंकि उसी से सरकार की रेवेन्यू जनरेट होती है, तो ये वाले टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। और जो चीज मैं आपको बता रहा हूँ वो चीज आप किया करो। मतलब मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि आप लोग शायद स्किप ना कर दो ये सब चीजें, ये सोचते हुए कि यार यार छोड़ो बाद में देख लेंगे। तो देखो इस बाद में देखने वाली कहानी जो होती है ना वो सबसे खराब होती है, प्रोकास्टिनेशन वाली। एक बार आप बोलते हो कि बाद में देख लेंगे तो उसके बाद वो बात कभी आता नहीं है, फिर वो आपके पास बर्डन बन जाता है और फिर आप फिर बाद में जाकर कुछ करते नहीं हो, फिर स्किप कर देते हो। तो जिस दिन बोल रहा हूँ, जिस समय पर बोल रहा हूँ कि आपको पढ़ना है या रिवाइज करना है, उसी समय कर लिया करो यार, तो वो आपके लिए काफी ज्यादा फायदा होगा। अब मेरा काम है यहाँ पर बताना, आपको प्रॉपर तरीके से गाइड करना, इंस्ट्रक्शन देना, करने वाला काम आपका है। और आप अगर करोगे सिर्फ इतना जो चीज मैं बता रहा हूँ, सिलेक्शन 100% गारंटी होगा। तो ये जरूर जाकर देख लेना। और जितने भी आज जो मैंने आपको टास्क दिए थे पढ़ने के लिए वो आपके एज अ होमवर्क के तौर पर है, क्योंकि आज पूरे जो है वो लगभग ऑलमोस्ट काफी सारे ही मतलब 90% टॉपिक जो है वो रिपीटेड news में हम लोग को नजर आए हैं।
तो चलो फिर ये आपका लास्ट टॉपिक था आज का, और मैंने आपको जो भी टॉपिक्स पढ़ाए अगर आप ये अच्छे से क्लियर हो गए हैं तो लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर जरूर करिएगा लेक्चर को। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए इन लेक्चर्स की तो आप पीडीएफ पैकेज को ज्वाइन कर सकते हैं। सिर्फ मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की इसकी फीस है और इसमें आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है, हैंड आउट नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं, आपको वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है रिवीजन पर्पज के लिए, आपको मंथली मैगजीन दी जाती है। और अभी ऑफर भी चल रहा है, ये ऑफर आप ले सकते हैं। और पेड पैकेज को आपको कैसे ज्वाइन करना है तो ये पूरी इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दी हुई है, इसको फॉलो कीजिए। और ये क्यूआर कोड भी है, इसकी मदद से आप जो है वो पेमेंट कर सकते हैं, या फिर नीचे फीस कैसे आपको देनी है उसकी डिटेल्स भी पूरी नीचे दी हुई है, ठीक है। और बाकी आ, इसका अगर आपको सैंपल देखना है कि कैसी क्वालिटी होती है इन लेक्चर्स यानी कि इस पीडीएफ पेड पैकेज की, तो उसको आप देख सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन पर एक वीडियो मैंने बनाकर दिया हुआ है, तो उस वीडियो पर क्लिक करके इसकी क्वालिटी आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलो अब अपन मिलेंगे कल के लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead.